बिहार के मजदूरों के लिए बहुत अच्छी खबर है ये। आपको पता होगा बिहार के मजदूर दूसरे राज्य में जाकर नौकरी करते हैं, लेकिन अब जीतन राम मांझी जो कि केंद्रीय मंत्री हैं और एमएसएमई मंत्री हैं और वो अपने विभाग के तरफ से गया जिला को औद्योगिक क्षेत्र बनाना चाहते हैं, यानी अब ये इंडस्ट्री एरिया होगा। जिस तरह से उत्तर प्रदेश का नोएडा गाजियाबाद इलाका है, वहाँ पे हज़ारों कंपनियाँ हैं, लाखों लोग वहाँ पे नौकरी करते हैं और उसमें से 50 परसेंट से ज़्यादा बिहार और दूसरे राज्य के लोग हैं, बिहार के भी काफ़ी लोग वहाँ पे हैं। तो अब इन सब के लिए एक बहुत अच्छी खबर है और इसकी शुरुआत हो चुकी है और ये शुरुआत गया ज़िले से हुई है। मतलब बिहार अब एक बहुत बड़ा औद्योगिक केंद्र बनने वाला है। गया के डोभी क्षेत्र के आसपास सबसे बड़ा इंडस्ट्री कॉरिडोर का निर्माण होने जा रहा है और इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल सेंटर की स्थापना बड़े पैमाने पर की जाएगी। उन्होंने कहा, जीतन राम मांझी ने कहा कि यह डोभी के लिए इंडस्ट्री कॉरिडोर 10 राज्यों से निकलती है। सबसे इसके लिए 1600 एकड़ से ज़्यादा भूमि चिन्हित किया गया है। इसे बनाने के लिए लगभग अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए खर्च होने की संभावना है और 10 से 30 लाख लोगों को रोजगार प्राप्त होगा। समझ रहे हैं आप, 10 से 30 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा और जिसमें सभी लोग जुड़े हैं। जैसे आपने देखा होगा जो इंडस्ट्री एरिया होता है वहाँ पे दुकान चलाने वाले से लेकर फैक्ट्री के अंदर काम करने वाले गार्ड वगैरह, इस सबको रोजगार ही तो मिलता है। और उसी तरह से जब ये गया का डोभी क्षेत्र जब बनेगा औद्योगिक क्षेत्र, तो समझ लीजिए कि एक डिस्ट्रिक्ट में अगर इतना बड़ा इंडस्ट्री लगता है और 30 लाख लोगों को रोजगार मिलता है, तो समझ लीजिए कि कितना बड़ा ये प्लान है। तो हम यही कहेंगे कि बिहार के लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है, इसकी शुरुआत हो चुकी है। और सबसे अच्छी खबर ये है कि इतना बड़ा काम करने जा रहे हैं जीतन राम मांझी। जो काम वो बिहार के मुख्यमंत्री रहते हुए नहीं किए थे, वो काम अब वो केंद्रीय मंत्री रहते हुए करने जा रहे हैं, इतिहास रचने जा रहे हैं। बिहार के लोगों को बिहार में इंडस्ट्री के लिए, बिहार में रोजगार के लिए कितनी तड़प थी, कितने लोग परेशान थे, ये आप समझ सकते हैं। ये खबर सुनकर जो लोग जिनका परिवार बिहार से बाहर जाकर दूसरे राज्यों में नौकरी करते हैं, वो खुशी से झूम उठेंगे। और बिहार में अगर इंडस्ट्री लगता है तो जानते हैं ये तरक्की कितना जल्दी करेगा। इसके पीछे कारण है कि बिहार में चाहे किसी भी क्षेत्र का, किसी भी तरह का इंडस्ट्री लगाया जाए, सबके लिए बिहार में आपको ऑपरेटर, सुपरवाइजर, लेबर सभी तरह के यहाँ पे लोग उपलब्ध हैं जो फैक्ट्री को चला सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब दूसरे राज्यों में लोगों को बीस हज़ार जिस काम के लिए दिया जाता है, वही लोग जब बिहार आते हैं तो कहते हैं कि अगर यहाँ पंद्रह हज़ार, बारह हज़ार भी मिले तो वहाँ से जो हम बीस हज़ार वहाँ पे कमाते हैं उससे बेहतर ये हमारा बारह हज़ार होगा। तो कम पैसे में ज़्यादा मेहनत करेंगे, बिहार को जल्दी और बेहतर ढंग से आगे बढ़ाएंगे बिहार के मजदूर। और ये बहुत अच्छी खबर है जो बिहार से दूसरे राज्यों में जाकर काम करते हैं।